Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे use of had to. Had to का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है। इसमें हमने अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव तीनों टाइप के एग्जाम्पल्स को बताया हुआ है, साथ ही इसका स्ट्रक्चर बताया है। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इसकी पहचान जान लेते हैं, कैसे पता चलेगा कहाँ पे had to का प्रयोग करना है। तो आइडेंटिफिकेशन है, जिन हिंदी वाक्यों की क्रियाओं के अंत में पड़ा, पड़ी या पढ़ता था, पढ़ती थी या पढ़ते थे आदि शब्द आ जाते हैं, उन सेंटेंसेज में हमें had to का प्रयोग करना होता है। जैसे यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है, राजेश को पत्र लिखना पड़ा। तो यहाँ पर पड़ा आ गया है और पढ़ता था पढ़ती थी आ जाए, उसमें हमें had to लगाना पड़ेगा। इसमें रूल की बात करें तो यहाँ पर कि कोई भी सब्जेक्ट हो, he, she, it, name, I, we, you, they, singular हो चाहे प्लूरल हो, बहुवचन, तो उसमें सब में हमें had to का प्रयोग करना है। ए हम इसका सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा अफर्मेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट, जो कि हमें शुरुआत में मिल जाएगा। उसके बाद had to का प्रयोग करेंगे, दूसरे नंबर पे had to, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे और फुल स्टॉप लगाएं, सेंटेंस बन जाएगा। तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल लिखे हैं उन्हें सॉल्व करते हैं। लिखा है राजेश को पत्र लिखना पड़ा, सब्जेक्ट है राजेश, तो यहाँ पर सबसे पहले राजेश की लिखेंगे R A J E S H, Rajesh हो गया। अब इसमें लिखना पड़ेगा had to, तो यहाँ पर दूसरे नंबर पे had to का प्रयोग कर लिया। फिर यहाँ पर राइट मीन्स लिखना होता है, W R I T E write, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई। क्या लिखना पड़ा, पत्र, तो ये लेटर हो जाएगा, L E double T E R बन गया। अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है रेखा को कमरे साफ करने पड़े, तो यहाँ पर सब्जेक्ट देखिए रेखा, तो इसमें सबसे पहले रेखा की लिखी जाएगी, तो यहाँ पर आर ई के एच रेखा हो गया। अब इसमें had to लगाइए, had to, ये had to लग गया। साफ करना की होती है क्लीन, तो C L E A N clean the rooms, का रूम मीन्स कमरा होता है, यहाँ पर कमरे है तो यहाँ पर यस लगाइए, रूम्स हो जाएगा। दूसरा सेंटेंस कंप्लीट हुआ। अब देखिए तीसरा यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा है उसे खाना बनाना पड़ता था, तो यहाँ पर भी had to लगेगा, पड़ता था पड़ती थी हो तब भी had to लगाना है। तो उसे के लिए लिखेंगे she, she had to अब खाना बनाना होता है कुक, कुक मीन्स पकाना होता है, तो यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कुक हो गई। फूड, खाना के लिखेंगे फूड। तीसरा कंप्लीट। इसमें के चौथा है एग्जाम्पल, डॉक्टर को उसका इलाज करना पड़ा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है वो है डॉक्टर, तो सबसे पहले यहाँ पर द डॉक्टर लिखेंगे, डी ओ सी टी ओ और डॉक्टर had to इलाज करना कि ट्रीट मीन्स इलाज करना, T R E A T treat him, उसका इलाज करना पड़ा तो हिम लिखेंगे। तो इस तरह से अफर्मेटिव के चार एग्जाम्पल्स थे, उन्हें कवर किया। अब देखते हैं निगेटिव का। इसके बीच में नहीं आएगा तो हमें यहाँ पर ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है। देखिए सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर उसके बाद डिड नॉट लगाएंगे। जब डिड नॉट लग जाएगा तो हैव टू यहाँ पर यूज किया जाएगा। जहाँ पर हम लोग had to लिखते थे वहाँ पर डिड नॉट हैव टू हो जाएगा। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखते हैं, उन्हें सॉल्व करेंगे, अच्छी तरह से समझ आएगा। लिखा है जानवरों को जंगल से नहीं जाना पड़ा। तो यहाँ पर सबसे पहले जानवरों के लिखेंगे तो हो जाएगा द एनिमल्स, द एनिमल्स, ये हो गई जानवरों की द एनिमल्स। अब डिड नॉट लगाएंगे, डिड नॉट ये हमने स्ट्रक्चर से लिया। डिड नॉट लगाने के बाद हैव टू लगाएंगे, इसमें had to नहीं लगाना है नेगेटिव में। हैव टू गो, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई, और जंगल से है तो फ्रॉम द फॉरेस्ट, तो यहाँ पर फ्रॉम द फॉरेस्ट, ये जंगल होता है, जंगल की। तो इस तरह से पहला एग्जाम्पल कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट है दूसरा, इसमें लिखा श्याम को अपनी दादी से नहीं मिलना पड़ा। तो इसमें सबसे पहले श्याम की लिखी जाएगी, श्याम है subject, S H Y A M Shyam did not, अब यहाँ पर हैव टू लगाएंगे, did not have to. Meet means मिलना, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हुई मीट, किससे, अपनी दादी से, तो his grandmother, G R A N D grand और M O T H E R बन गया। अब देखिए तीसरा एग्जाम्पल इसका लिखा हुआ है, उन्हें आपसे बात नहीं करनी पड़ी। इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले उन्हें की स्पेलिंग लिखेंगे जो कि होती है दे, दे मीन्स होता है वे या उन्हें, तो दे हो जाएगा, दे मीन्स वे। अब यहाँ पर भी डिड नॉट लगाएंगे, डिड नॉट, अब हैव टू लगाएंगे, Have to. Talk means बात करना होता है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई। टॉक टू यू आपसे है तो यहाँ पर हो जाएगा टॉक टू यू। तो इस तरह से तीसरा कंप्लीट हो जाएगा। चौथा एग्जाम्पल इसमें लिखा है, बूढ़े व्यक्ति को मदद मदद नहीं मांगनी पड़ी। तो हमें सबसे पहले बूढ़े व्यक्ति की लिखेंगे द ओल्ड मैन, तो यहाँ पर हो जाएगा द ओल्ड मैन, ये लिख लिया। अब डिड नॉट लगाइए, did not have to, have to लिख दिया। इसके बाद मदद मांगनी मतलब ask for help, ask for help, H E L P. तो इस तरह से चौथा सेंटेंस कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं इंट्रोगेटिव के चार एग्जाम्पल हैं उन्हें भी। इंट्रोगेटिव सेंटेंस को सॉल्व करने के लिए हमें ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो करना है। जिन सेंटेंस में क्या शुरुआत में दिखाई पड़ेगा वहाँ पर हमें सबसे पहले डिड लाएंगे बाहर, क्या जिनमें होगा वहाँ पर डिड शुरुआत में लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर उसके बाद हैव टू लिखेंगे, यहाँ पर had to नहीं लिखा जाएगा, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगेगा। तो एग्जाम्पल को सॉल्व करते हैं। और यहाँ पर दूसरा स्ट्रक्चर रहेगा, जब क्या, कौन, कैसे, कब, क्यों, ये सब बीच में आएगा तो हमें उसकी स्पेलिंग शुरुआत में लिख देना है, फिर सेम स्ट्रक्चर लगा देंगे, डिड और सब्जेक्ट आगे सेम रहेगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा है, क्या उसे वह नौकरी छोड़नी पड़ी, क्या है तो उसे के लिए तो यहाँ पर सबसे पहले हमें डिड लिखना होगा। डिड उसे के लिखेंगे सी had to लीव, ये had to लगा स्ट्रक्चर से सब्जेक्ट लिखा सी, अब लीव मीन्स छोड़ना, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई। लीव दैट जॉब, वह नौकरी तो दैट जॉब, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, बन गया। दूसरा एग्जाम्पल इसका लिखा हुआ है, क्या पुलिस को उसे गिरफ्तार करना पड़ा, तो यहाँ पर भी डिड लगेगा। डिड पुलिस की होती है the police, P O L I C police. अब देखिए सब्जेक्ट लिख गया तो अब हैव टू लगेगा, हैव टू अरेस्ट मीन्स गिरफ्तार, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई, A double R E S T arrest, उसे है तो हिम, लास्ट में क्वेश्चन मार्क बन गया। तीसरा एग्जाम्पल इसका लिखा हुआ है, शिकारी को जाल क्यों बिछाना पड़ा। यहाँ पर देखिए क्यों आ गया है, तो इसकी स्पेलिंग हमें सबसे पहले लिखना पड़ेगा, वह वाई होता है, W H Y, Y means क्या हो गया। अब डिड लगाइए, बाकी सेम तरीका है पूरा, डिड। अब शिकारी की हो जाएगी the hunter, the hunter, H U N T E R hunter, ये सब्जेक्ट लिख दिया। अब इसके बाद हैव टू जोड़िए, हैव टू। अब सेट मीन्स बिछाना होता है, set a trap, trap means जाल होता है, T R A P, question mark. Last इसका एग्जाम्पल है, उसे दिल्ली से आगरा कब जाना पड़ा। तो यहाँ पर हमें कब की शुरुआत में लिखना है व्हेन, तो W H E N when, did लगाएंगे, ही उसे के लिए ही लिख दिया, हैव टू जोड़ेंगे, सब्जेक्ट के बाद हैव टू गो और from Delhi to Agra, F R O M from Delhi, D E L H I Delhi to Agra, A G R A.
बन गए चारों एग्जाम्पल। तो इस तरह से ये चार सेंटेंस इंट्रोगेटिव के कंप्लीट हुए। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.